हम आपको पताएंगे डिजाइनर समझे जो कि बिल्कुल अलग धम से बनाएंगे इसके लिए हमने यहां पर ले लिया मूं की दाल और यहां पर बेशन की भुजिया जो मिलती है यह एक एक कटोरी बराबर कॉंटिटी में लेना है आपको मूंकी दाल मार्केट से लिए हुई है दोनों को खोट अच्छे से पेस्ट लेना है आप इस तरीके से पेस्ट बना लेना पाउडर आप अब एक बॉल में इसको निकाल लेंगे इंस्टेंट समूसे हैं इस तरीके से आप पेकेट में जो मिलती है वह मुंगी दाल ले लिए और इसमें हम किशमिश डाल देंगे तो यह अब यहां पर एक पाराद में एक मैदा ले लिए दो कटोरी मैदा है अब इसमें एक चम्मत देशी गीटा हो देंगे और इसको खुब अच्छे से मिलाएंगे और अब हम यहां पर नमक डाल दिया थोड़ी सी अजवाइन डाल देंगे फोड़ी सा क्रेश करके डालेंगे और पराबर इसको खुब अच्छे से लट्टू नुमा बनने लगेगा तब हम इसमें पानी डालेंगे अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके हमें गुर्बुना पानी करना है प्लीन पानी हमें डालना है इससे हमरा डोब बहुत ही अच्छा बनता है और बहुत ही खस्ता नुमा बनता है समय से इसका हमें बहुत ना ज्यादा बना लायम रखना है इस तरीके से टोव बनागे इसको बडाबर हमें कुब अच्छे से चला लेनां गे इस तरीके से और अब हम इसमें थोड़ा से घी हात में मण कर इसको मन लेंगे अच्छी तरह से अब हम इसको ढखके साइड में कर देंगे दस मिनट के लिए अब हमने यह जो अपना एक पाउडर पेस्ट बनाया था अब हम इसमें थोड़े से मसाले मिला लेते हैं मसाले आप नहीं भी मिलाई है फिर भी ठीक लगता है लेकिन थोड़े सा चेकपटा और किश्मिच दाला तो पाउड़े से लिए अच्छा लगता है यह पर हमने लाल मिर्च दाल दिये थोड़ा और यह पर चाट पसाला थोड़ा सा काला नमक अब सब को अच्छे से मिला लेंगे दीपा वली पे आप यह समोसे बनाई है स्टाइलिस समोसे हैं बिल्कु डिसाइनर वाले आलू के अजय से बनागे पोर हो गया है कि छोटी चोटी हमने लोगी के हैं निए बना रहे हैं को छोटे-चोटे मसे बनते हैं और पानी लेलिया हमने थोड़ा साथ गई इसके पहलेंगे पटला में एक मोटा में रखना तलो हम दूसरी पहले लेंगे अब इसको हम भीस से बिल्कुल बरावर में ऐसे इस तरीके से कापनें हैं इसी तरीके से हम सारे बेल के बना लेंगे मिनी समोसे इस्तिपावदी आप ज़रूर बनाईए इसको नेदे के बराबर के जो हमारे इसको दो को हम अलग रख लेंगे और एक भाग में हम लेके चाकु सी हमें पूरा नहीं काटना है यह देहां रखना है कि कौनी समय नहीं काटना है पतले-पतले इस तरीके से पास-पास में अब हम क्या करेंगी जो टूसरी प्लेंती इसमें पूरे में हम पानी लगा लेंगे अब इसको इसके उपर रख देंगे और चारो तरफ से इसको चक्का देंगे अची तरा से पानी लगा के यह देखिए अब इस इन तूसरी साइट में भी हमें पानी लगा लेंगे और इ कि उपर हमारा ये डिजाइन वाला भाग रहेगा और अंदर प्लेन रहेगा अब हम इसमें क्या करेंगे अच्छी क्वांटिटी में हमें इसमें पाउडर डालना है कि मुण की डाल का और बुचिये का आप वैसे इन जाल जो होती है उसको आप भून कर भी पीश सकते हैं उसमें मिला सकते हैं पर हमारी इंस्टेट समों से इसलिए में मार्कर से तैयार लिया है देखिए हमारी ये डिजाइन उपर आ रही है लग रहे है ना बिलकुल अलग सम बॉल्प आप अब हम को आप देखिए में में बना सकते हैं एक डिजाइन वला भाग हमें उपर रखना ये भी करा अब इस तरीके से में सारे लुए अब में साइड से बिलकुत तुरंत नहीं चलाना है अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को लिए और लाइक का बटन जरूर दबाईए और कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताईए कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लग रही है पर देकि हमारे समूसे बन गए है पहले हम आपको खस्ते बसा चुकिए है स्तरीके से यह देखिए हमारे तयार समूसे हो गए इसी तरीके समसारी बना लेंगे तो दीगा पर्गिस इस तरीके से दिवाली पर आप सजा के रखी आप कर दो कर दो कर दो